स्टीवमा सॉलुशन चेप्रा 30 गोस्लोग क्वेशन नमपर 14 फाइंड देन्सिटी फिल्ट अट पॉइंट 4 सेंटीमेटर अवे फ्रॉम लाइंग चार्ज ओफ डेंसिटी 2 इंटी पार मैनस 6 कूलंब पर मेटर स्कूरर ओके तो अपने पास यह मानलो रोड है जिसके ओपर फिताल था जमानलो क्यू है इसका चार्ज डिंसिटी गीवन है लेमडा एस इकल टो क्यो बाइइल चार्ज प्रइट tulee यह अंगर मैं निकालूं तो किसी लेंद पे तो total flux from enclosed surface is equal to q by epsilon not तो पहले अपने वो गोशन surface बनाना पड़ेगा तो linear charge के लिए गोशन surface होता है cylinder ठीक है अगर नहीं समझ में आए तो इसको क्या पर अगर मैं फूला हूँ तो यह cylinder का shape लेगा तो अपने काम करते हैं यहां पे पूला में गोशन surface मनाते हैं ठीक है और यह जो इसका में वह फोर सेंटीमेटर से पास हो रहा है ठीक है यहां पर हमें electric field करना है तो यहां से चार्ज enclosť है यह Charged McLose है पहले Charged kita निकान देते तो मौन लो यह Lent मेरा यह Lent मेरा एल है तो charge कीतना होगा अगर अगर length L है, तो charge कितना होगा, and close charge कितना होगा, Q is equal to lambda into L होगा, ओके, और यहाँ पर जो field होगा, इस charge के विज़े से field इस direction में होगा, right, field का direction ये होगा, ओके, अब यहाँ पर अपने पास गोशलो क्या बोलता है, total flux come from Gaussian surface is equal to charge and close upon epsilon 0 is equal to close integral of E dot ds, right, E dot ds, यहाँ पर देखो, जो surface है, अपने पास 3 surface है, एक ये नीचे वाली surface है, circular, एक उपर वाली circular surface है, और ये curved surface है, ठीके, तो यहाँ पर surface ये ds इस direction में, ये ds इस direction में, और ये ds इस direction में, right, तो देखो, ये जो curved surface है, वो तो electric field की direction में ही है, लेकिन जो circular surface है, वो electric field की perpendicular direction मे और डोट पड़क क्या होता है, डोट पड़क होता है, E ds cos theta, cos theta बोलेंगे तो cos 90, यहां दोनों angle क्या आ रहा है, 90 आ रहा है, theta is equal to 90 आ रहा है, और यहां ठीटा is equal to 0 आ रहा है, तो यहां का, तो 0 हो जाएगा, E ds 0 होगा, और यहां ही क्या आएगा, यानि हम लिखेंगे, q in is equal to epsilon 0 is equal to E into ds, ds कौन सा, यह वाला area ही लेंगे, इस वाले area में से कोई field line पास नहीं हो रही है, तो अपन लिखेंगे, यह वाला area कितना होता है, pi, यह मानलों अगर R लिखा पन है, तो pi r, 2 pi r into h, h कितना है अपना L, right, ओके, तो अपने पास q in close कितना है, lambda into L, lambda into L upon epsilon 0 is equal to E into 2 pi r, L, L cancel out, तो E is equal to आजाएगा अपना lambda by 2 pi r epsilon 0, right, ओके, यहाँ पे इसको easy करने के लिए उपर नीचे 2 से multiply कर देते हैं, तो यह आजाएगा दो को lambda upon 4 pi epsilon 0 into r, 4 pi epsilon 0 क्या होता है, k lambda by r, right, अब answer निकालते है, value put करते है, k कितना होता है, 9 into 10 की बार 9, lambda अपने को दे रहा है, 2 2 into 10 की बार minus 6, और r अपने को दे रहा है, 4 into 10 की बार minus, sorry, एक यह 2 आएगा न, यहापे 2 multiply कर दे, r कितना है, 10 की बार minus 2, तो 4 4 cancel out, यह तो 10 की बार minus 4, minus 4 और plus 9, यह 5, यह 9 into 10 की बार 5, क्या जाएगा, newton per column electric field आएगा,